असलामलेकूम जी बहुत फूब सर कस्टमाइज सूट के साथ हम हाजिर हैं अच्छा जी यह जो मैं वीडियो बना रही हूँ यह प्रॉपर टेलर मेर काम है ए वन क्वालिटी का जिसको काम कहा जाता है और जो लोग इसको पे आफ कर सकते हैं डाफिनेटली स्था के चार्जि स्टिच करवाना चाहिए तो वो भी करवा सकता है किसी की बुदीक है वो इस लेवल का काम स्टिचिंग के लिए चाहता है तो हमसे करवा सकता है और फिर किसी को अगर प्रोड़क्शन चाहिए तो यह प्रोड़क्शन वाला पीस तो बेसिकली नहीं है प्रोड़क्शन का म किस तरह डिजाइन कि एक प्रिंटिट सूल को ये इसका डुबट्टा आ गया ठीक है डुबट्टे को हमने प्रॉपर ली इसको मैं आप रिसा से जिखाऊंगी ये इसका डुबट्टा आ गया इस पे सारी ये फिनिशिंग लगी है अच्छा अब ये सिल्की फिनिशिंग अगर आप गलोरिया श्मोस की जगह पे आप सॉटन करेंगे कम प्राइसिस होंगे बजारी पल्टे करेंगे कम प्राइसिस होंगे तो ये एक मैं कहरी हूँ ए वन या ए प्लस प्लास जो केटेगरी है ये उसकी स्टिजिंग है तो आप चैक कीजेगा ये प्रॉपर मद प्रेंट है जी की ये प्रिंटेट सूट को हमने इस तरह से डिजाइन इसका आपको दिखाते चाहेंगे ये इसका आ गया थबत्त इसका ट्रान इसके साथ अजाया गया घए अजा ठौक्सर होता है जिसकी bottom थोड़ा loose होता है और यह around 8 या 10 inch का होता है अगर हम इसको check करें तो यह है 10 inch का ठीक है जी यह 10 inch का इसका trouser है small medium large में stitch है finishing check करें यह होती है proper finishing boom slide के साथ सारा stitch हुआ हुआ है finishing check कर सकते हैं और इसकी shape check कर सकते है proper tailor made shape है यह इसका belt आ गया और यह 20 sizes time में आपको दिखा रही हूँ और इस पे यह देखें जी elastic A1 quality की होगी आपको elastic की complain यह आएगी proper यहाँ पे plates के साथ यह बनाया गया जीके जी इंशालाँ आपको हमारी stitching जो पसंद आएगी आप अपने कबड़े भी इचके भी करवा सकते हैं लेकिन make sure कि आपके पास time लाजमी हो कि हमारी unit पे विजिट कर सकते हैं अगर आप चाहें आप CMT करवाना चाहें आप अपने बुदी का मास स्टीच करवाना चाहें brand की boxes sellers हैं स्टीच करवाना चाहें तो करवा सकते हैं printx के साथ यह बहुत पूप स्टर ट्राउजर इसका स्टीच हो गया यह इसके अब shirt की look है सबसे पहले shirt का यह चैटर के neckline आप neckline चेक करें कितना finished proper त्यार है यह जो डुबटे पे हमने last यूज की थी बरीक वही milky less हमने यह neckline पे यूज की है दैन इसके बाजू आगे आप बाजू पे चेक करें यह हमने pure organza लगाई है और single नी double लगाई है single organza आपको यह look देती है ठीक है जी हमने double organza लगाई है बहुत light से इसके thread निकाले हैं कि वाश के बाद यह ज्यादा खराब नहीं करते हैं कि वाश के बाद हराब हो जाते हैं वह होता है जब आप single लगा रहे हो तो double लगाया और ज्यादा नहीं निकाले तो यह आपको इतनी खराबी नहीं देंगे और बहुत खुबसर से कि यह milky last के साथ यह सारा इसका अपलिक का डिजाइन है फिनिशिंग आप प्रॉपर चेक कर सकते हैं यह देखें आप एंड तक देखें यहां तक हमने फिनिशिंग यह देखें अपलाई कि यह चोड़ा पल्टा गुम्सलाई के साथ यह सारा स्टिच है प्रॉपर फ्यूजिंग के साथ स्टिच है जिसकी वज़ा से यह एपलिक है एक तो फिनिशिंग आपने देखी यह सारी नीटनेस भी आगी दूसरा इसका होल्ट भी उतना अच्छा आ गया अब कपड़ा पेने वे तो आपको यहां से लुक अच्छी दे रहे हैं लेकिन अंदर जब तक आपका काम नहीं होगा तो वह होल्ड अच्छा नहीं है इसकी वज़ा से यह बाजू का होल्ड और और औरगैंजा का होल्ड अच्छा आ रहे है इसकी कॉलिटी चेक कर सकते हैं यह इसकी कीवी है इसी तरह से ही सेम दामन है इसका दामन चेक करें दामन पे भी एपलिक है प्रॉपर डबल औरगैंजा और यह प्योर औरगैंजा लगाई भी है पाकिस्तानी aplica ने लगा ईहां फिनिशिंग के साथ आपको चलोजिंग के साथ अप्लाइज किए लिए गयें यहां से आपकी प्रशवर कलोजेंगर इसकी लिखा यह करेकिने देखा हुआ हुआ है उसकी कि कर्वाना चाहते हैं तो हुआ चैहिंग्यू के साथ पर टेलर मेड काम है यह इसकी बैक शिट आगी बैक प्रिंट आगया अगर यह सूट अवेल करना चाहें तो भी राप्ता कर लीजेगा स्टिच आर्टिकल में ठीके जी उनिस से लेके पच्छिस चोबिस चेस साइस तक यह है इस तरह से और अगर आप स्टिचिंग हमसे करव है कि हमारी एक चीज है कि आपको इस लेवल की स्टेशिंग करवानी है तो आपके फोड़िबिलिटी है तो मोस्ट वेल का काम आए क्यूंकि यह काम होता है एक दो दिन में एक पीस त्यार होता है तो लेबर भी नाइन टू सिक्स की ड्यूटी पर काम कर रही होती है तो इस तो मच अलाफिस